सर्वेभ्यः नमो नमः। आज शारदा संस्कृतम भाग आठ पंचमा पाठ वन्दनीया वृक्ष माता करेंगे। अब वन्दनीया वृक्ष माता कौन है? सालुमारदा थिमक्का। ये हैं सालुमारदा थिमक्का। तो इनके बारे में आज हम जानेंगे इस पाठ में। भारतस्य दक्षिणे कर्नाटक राज्ये अस्ति किंचन रामनगरम। भारत के दक्षिण में कर्नाटक राज्य, कर्नाटक राज्य में अस्ति है किंचन कोई रामनगरम रामनगर। भारत के दक्षिण के कर्नाटक राज्य में कोई रामनगर है। तत्रैव वहीं मगदी, ये भी नाम है, इति तालुकायाम तहसील में, तालुका होता है तहसील, हुलिकल ये भी स्थान का नाम है, इति स्थाने इस स्थान पर निवसति रहती है 107 वर्षीया, 107 वर्ष की सालुमारदा थिमक्का, ये इनका नाम है। इति महिला, ऐसी महिला। वहीं मगदी ऐसी तहसील में हुलिकल नामक स्थान पर 107 वर्षीया सालुमारदा थिमक्का यह महिला रहती है। अस्या नास्ति काचित संततिः, इनकी कोई संतान नहीं है। सा कदापि विद्यालयं न प्रविष्टवती, वह कभी विद्यालय नहीं गई, उन्होंने कभी विद्यालय प्रवेश नहीं किया। अतः पठनम लेखनम च न जानाति, इसलिए पढ़ना और लिखना नहीं जानती। विवाहस्य अनन्तरं तस्याः पति श्रमिकरूपेण कार्यं कृत्वा तस्या पालन पोषणं करोति स्म। विवाह के बाद उनके पति श्रमिक के रूप में कार्य करके उनका पालन पोषण करते थे। स्म का प्रयोग भूतकाल क्रिया बनाने के लिए कर लिया जाता है। अगर वर्तमान काल के क्रिया के पीछे अगर हम स्म लगा देंगे तो वो भूतकाल की क्रिया बन जाएगी। थिमक्का बहुवारं पत्यु सहाय्यं कर्तुम थिमक्का बहुत बार पत्यु पति की षष्ठी है ये, पति की सहाय्यम कर्तुम सहायता करने के लिए स्वयं अपि स्वयं भी श्रमिक रूपेण श्रमिक के रूप में कृषि क्षेत्रेषु कृषि क्षेत्रों में। अब कृषि क्षेत्र क्या, जहाँ पर खेती की जाती है अथवा जहाँ तकनीकी रूप से पौधे लगाए जाते हैं, तकनीकों का प्रयोग करके विभिन्न पौधे लगाए जाते हैं, उसको कृषि क्षेत्र कहा जाता है। कृषि क्षेत्रों में कार्यम कार्य करोति स्म करती थी। थिमक्का बहुत बार पति की सहायता करने के लिए स्वयं भी श्रमिक रूप में कृषि क्षेत्रों में कार्य करती थी। गृहे घर में अत्यंतम अभाव प्रसृत आसीत। घर में अत्यंत अभाव फैला था, बहुत कमी थी घर में। कालस्य इतो अपि, काल का काल का बहुत, इतो अपि इधर से भी कह सकते हो, काल की तरफ से भी या काल का और भी, जैसा चाहे वैसा कह सकते हैं। काल का और भी कठोर प्रहारा, कठोर प्रहार थिमक्काया जीवने, थिमक्का के जीवन में अभवत हुआ। काल का और भी कठोर प्रहार थिमक्का के जीवन में हुआ। अब क्या काल का कठोर, ये समय का प्रहार था कि उनकी सा विवाहस्य, उन्होंने विवाह के विंशति वर्षाणाम बीस वर्षों के पश्चात अपि, पश्चात भी, बाद में भी संततिम संतान न नहीं लब्धवती पाई। उन्होंने विवाह के बीस वर्ष बाद भी संतान प्राप्त नहीं की। श्वसुराल्य, ससुराल में महिला, महिलाओं या महिलाएं कटुवचनई कड़वे वचनों से तस्या उनको तर्जनम होता है डराना, कुर्वन्ति स्म करती थी, डराती धमकाती थी। जैसे ससुराल में महिलाएं कड़वे वचनों से उनको डराती थी। कटु वचनानि श्रुत्वा श्रुत्वा परिश्रांता, कड़वे वचन सुन सुनकर थकी हुई। थिमक्का एकदा एक बार बहु बहुत दुखिता दुखी अभवत हो गई। कड़वे वचन सुन सुनकर थकी हुई थिमक्का एक बार बहुत दुखी हो गई।
तदा तब तस्याः पति, उनके पति ने धैर्येण धैर्य से ताम उनको संतोषयन संतोष देते हुए, उनको संतुष्ट करते हुए अवदत बोला, यत कि प्रकृति एव, प्रकृति ही अस्माकम शरणम हमारी सहारा है। वृक्षा एव वृक्ष ही अस्माकम हमारे पुत्रा पुत्र इति ऐसा। तब उनके पति ने धैर्य से उनको संतोष देते हुए बोला कि प्रकृति ही हमारी सहारा है, वृक्ष ही हमारे पुत्र हैं, ऐसा। तो अब इसमें बहुत सारे ऐसे शब्द आए हैं जिनमें या संधि है, किसी में प्रत्यय है, तो वो अब हम देख लेते हैं कि कैसे। देखिए सबसे पहले किंचन, किंचन में आया है संधि किम प्लस चन। उसके बाद नास्ति, न प्लस अस्ति। उसके बाद ये तत्रैव भी आया है, तत्र प्लस एव। और देखते हैं इसके बाद आया है विद्यालयम में भी कर सकते हो, विद्या प्लस आलयम, ये तो आप जानते ही हो। कदापि, कदा प्लस अपि, ये भी दीर्घ संधि है। इसके बाद इतो अपि, इतः प्लस अपि, विसर्ग संधि है। पश्चादपि, पश्चात प्लस अपि, जश संधि, अर्थात ये व्यंजन संधि है, त को द हो गया। उसके बाद श्वसुराल्य, ये कैसे है ससुराल? श्वसुर माने होता है ससुर, आलये घर में, श्वसुर प्लस आलये।
ये तो हुई संधि। एक आध रह गई होगी तो आप अपने आप कर सकते हो, क्योंकि कुछ शब्द बहुत ही आसान है और अब तो आप इतने सारे कर चुके हो, संधि भी कर चुके हो, तो आप अपने आप ही कर पाएंगे। उसके बाद है कई सारे प्रत्यय भी हैं इसमें, तो देखते हैं कौन कौन से प्रत्यय हैं इसमें। जैसे श्रुत्वा, श्रुत्वा में भी प्रत्यय है और यहाँ पर श्रुत्वा में भी प्रत्यय है। परविष्टवती में प्रत्यय है, कृत्वा में प्रत्यय है, कर्तुम में प्रत्यय है, ये सारे लब्धवती में प्रत्यय है, संतोषयन में प्रत्यय है, प्रसृत में प्रत्यय है, परिश्रांता में प्रत्यय है। इस तरह से कितने सारे प्रत्यय हैं, तो आप इनको समझ ही गए होंगे, परंतु जल्दी से एक बार फिर बता देती हूँ। जैसे प्रविष्टवती, ये क्तवतु प्रत्यय है, स्त्रीलिंग में है। अगर ये पुल्लिंग में होता तो प्रविष्टवान ऐसा करके होता। अब कृत्वा में कौन सा प्रत्यय है? क्त्वा प्रत्यय है। क्री धातु को क्त्वा प्रत्यय लगता है। इसी तरह से श्रुत्वा में भी क्त्वा प्रत्यय है, श्रु धातु को क्त्वा प्रत्यय लगा। तो इधर से ये भी देखिए, प्रविष्टवती, लब्धवती, ये भी क्तवतु प्रत्यय है। अब लब धातु को क्तवतु प्रत्यय लगा। अब कर्तुम में तुमुन प्रत्यय है, क्री धातु को तुमुन प्रत्यय लगा, के लिए अर्थ में होता है, सहायता करने के लिए बोला ना, तो इसीलिए के लिए अर्थ में तुमुन प्रत्यय होता है। अब प्रसृत, प्रसृत में है क्त प्रत्यय, ये भी भूतकाल के लिए प्रयोग किया जाता है। ये परिश्रांता, इसमें भी क्त प्रत्यय है, इसमें परि उपसर्ग है, श्रम धातु को क्त प्रत्यय लगा है। और इसके अतिरिक्त ये स्त्रीलिंग है और ये पुल्लिंग है। परिश्रांता थिमक्का, इसमें विशेषण विशेष्य भाव भी है। देखिए अब थिमक्का क्या है? संज्ञा है, इसकी विशेषता बताई जा रही है परिश्रांता शब्दा से, तो ये विशेषण हुआ, ये विशेष्य हुआ। इस तरह से विशेषण विशेष्य तो आप अपने आप भी छांट सकते हो। अब देख लेते हैं हम इसमें कि कौन से अव्यय हैं। अव्यय भी आप अब अपने आप करना सीख गए हैं, तो मैं कुछ एक दो बताऊंगी, इससे आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, बाकी आप अपने आप करेंगे। जैसे इति है, बार बार इति का प्रयोग हो रहा है। अब कदा, कदापि, तो इसमें कदा भी अव्यय है, अपि भी अव्यय है। इसी तरह से तत्रैव, तत्र भी अव्यय है, एव भी अव्यय है, अतः भी अव्यय है, स्म भी अव्यय है। इस तरह से आप जितने भी इसमें प्रत्यय अव्यय आए हैं आप अपने आप छाटेंगे और बाकी सभी पदों का परिचय भी अपने आप करेंगे। इसके आगे चलते हैं। पत्यु इमै वचनै प्रभाविता पंचषष्टि वर्षीया थिमक्का पत्या सह प्रतिदिनं वृक्षारोपणं करोति स्म। पत्यु पति की, इमई वचनई इन वचनों से, अब कौन से वचनों से? क्योंकि उनके पति ने उनको क्या कहा कि प्रकृति ही हमारा सहारा है और पुत्र वृक्षों को कह दिया, तो इसलिए पति के इन वचनों से प्रभावित हुई पंचषष्टि वर्षीया पैंसठ वर्ष की थिमक्का, थिमक्का पत्या सह पति के साथ प्रतिदिनम हर रोज वृक्षारोपणम करोति स्म, वृक्षारोपण करती थी। पुनश्च रोपितानां वृक्षाणां सेचनं रक्षणं च करोति स्म। और फिर रोपित वृक्षों के, रोपित वृक्ष माने लगाए गए वृक्षों की सिंचाई और रक्षा करती थी। अचिरमेव, चिरम क्या था? देर से, अचिरमेव जल्दी से ही, अचिरमेव शीघ्र ही, तया रोपिता शीघ्र ही उनके द्वारा लगाए गए, जो उगाए गए थे उनके लिए है। बहव वट वृक्षा, बहुत से बड़ के वृक्ष समृद्धा जाता, समृद्ध हो गए यानी कि बड़े हो गए।
जल्दी ही उनके द्वारा लगाए बहुत से बड़ के वृक्ष समृद्ध हो गए। सर्वत्र हरितिमा प्रसृता, सब जगह हरियाली फैल गई। हर्षिता जना, खुश हुए लोग, एतत् दृष्ट्वा, यह जा देखकर तयो उन दोनों की सहाय्यम सहायता कुर्वन्ति स्म करते थे। खुश हुए लोग यह देखकर उन दोनों की सहायता करते थे। स्वजीवने थिमक्का प्राय चतुष्शतम वटवृक्षाणाम अष्टसहस्रम अन्य वृक्षाणाम च रोपणं कृतवती। अपने जीवन में थिमक्का ने लगभग 400 बड़ के वृक्षों और 8000 दूसरे वृक्षों का रोपण किया। इतने वृक्ष लगाए उन्होंने। वर्धमानान वृक्षान वृक्षान पुत्रवत दृष्ट्वा, बड़े हुए वृक्षों को पुत्र के समान देखकर सा अत्यंतम हर्षम अनुभवती, वह बहुत हर्ष का अनुभव करती है, बहुत खुश होती है। बड़े हुए वृक्षों को पुत्र के समान देखकर वह बहुत खुशी का अनुभव करती है। पत्यो मरणांतरम, पति के मरने के बाद भी सा एतत्, उन्होंने इस पवित्र कार्यम, पवित्र कार्य को न अत्यजत, नहीं छोड़ा। पति के मरने के बाद भी उन्होंने इस पवित्र कार्य को नहीं छोड़ा। थिमक्काया जीवनम, थिमक्का का जीवन पर्यावरण समस्या भी, पर्यावरण की समस्याओं से ग्रसितस्य, ग्रसित संपूर्ण विश्वस्य, संपूर्ण विश्व के कृते के लिए प्रेरणापदम, प्रेरणापद अस्ति है। थिमक्का का जीवन पर्यावरण समस्याओं से ग्रसित पूरे विश्व के लिए प्रेरणाप्रद है। तो हमें भी थिमक्का के जीवन से प्रेरणा लेनी चाहिए और हमें भी वृक्षारोपण करना चाहिए। तस्या एतेन कार्येण, उनके इस कार्य से प्रभावित भारत सरकार, प्रभावित भारतीय सरकार ने 2019 तमे वर्षे 2019 ईस्वी में पद्मश्री इति पुरस्कारेण, पद्मश्री ऐसे पुरस्कार से ताम उनको सम्मानिताम अकरोत् सम्मानित किया। अब 2019 ईस्वी में यानी कि पिछले वर्ष ही इनको पुरस्कृत किया गया है। उनके इस कार्य से प्रभावित भारत सरकार ने 2019 ईस्वी में पद्मश्री इस पुरस्कार से उनको सम्मानित किया। थिमक्कायै पुरस्कारम यच्छन, थिमक्का को पुरस्कार देते हुए राष्ट्रपति अतीव गौरवम अनुभूतवान, राष्ट्रपति ने बहुत गौरव का अनुभव किया। अधुना सर्वे जना, आ, अब सब लोग ताम उनको वृक्षमाता वृक्षमाता इति नामना संबोधयन्ति, इस नाम से संबोधित करते हैं। उक्तम च कहा भी गया है, क्या कहा गया है? दश कूप समावापी, अब दस कुओं के समान बावड़ी है। दश वापी समूह ह्रद, और दस बावड़ियों के समान सरोवर है। दश ह्रद सम पुत्रो, और दस सरोवरों के समान पुत्र है। दश पुत्र समूह द्रुम, तो दस पुत्रों के समान वृक्ष है। देखो वृक्ष की कितनी महत्ता बताई गई है कि दस पुत्रों के समान वृक्ष है। फिर से देख लेते हैं एक बार। दस कुओं के समान बावड़ी है, दस बावड़ी के समान सरोवर है, और दस सरोवर के समान पुत्र है, और दस पुत्रों के समान वृक्ष है। थिमक्काया वृक्षरोपणम कार्यम, वृक्षरोपण कार्यम अस्माभिः अपि करणीयम। थिमक्का का वृक्षारोपण कार्य हमारे द्वारा अपि भी करणीयम किया जाना चाहिए। थिमक्का का वृक्षारोपण कार्य हमारे द्वारा भी किया जाना चाहिए। अब इसमें भी बहुत से संधि अक्षर हैं, बहुत से प्रत्यय लगे हुए अक्षर हैं और अव्यय तो होते ही हैं। तो देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले हम देखते हैं संधि अक्षर कौन-कौन से हैं। वृक्षारोपणम, देखिए वृक्ष प्लस आरोपणम, दीर्घ संधि है ना, अ और अ मिलकर आ बन गया है। उसके बाद मरण अनंतरम भी कर सकते हो और ना त्यजत भी संधि है, न प्लस अत्यजत, नहीं छोड़ा, इसमें भी क्या है, दीर्घ संधि है। उसके बाद है उक्तंच, ये है उक्तम प्लस च। देखिए सामने च है और च वर्ग रहने पर म का चवर्ग का पंचम वर्ण ही हो जाना है, इसलिए यहाँ पर न्य ऐसा हो गया, ये न्य हो गया ना, चवर्ग का अंतिम वर्ण है ये। पुनश्च, पुनश्च में भी संधि है, पुनः प्लस च, ये चूना श्चुत्व होता है, यानी चवर्ग और विसर्ग को श हो जाएगा। वैसे भी देखें इचुषा नाम तालु होता है, तालव्य तालु से बोला जाता है ना च, तो श भी तालु से बोला जाता है, ऐसा भी ध्यान रखना चाहिए हमको। और इसमें बहुत से प्रत्यय लगे हुए शब्द भी आए हैं, तो उनको भी देख लेते हैं। प्रसृता, ये मैंने आपको पहले भी बताया, प्रसृत आया था तो ये क्ता प्रत्यय लगा हुआ है, वो पुल्लिंग था, ये स्त्रीलिंग है। दृष्टवा, ये पहले भी आप वैसे कर चुके हो, कत्वा प्रत्यय है ये दृष्ट धातु को कर अर्थ में प्रयोग करते हैं ना, ये भी देखो दृष्टवा आ गया, दृष्टवा कत्वा प्रत्यय है। और यच्छन, ये होता है क्षत्रिय प्रत्यय, हुए अर्थ में प्रयोग किया जाता है, देते हुए आया ना यहाँ पर, तो इसीलिए यहाँ पर ये क्षत्रिय प्रत्यय है। पीछे भी आया था संतोषयन, उसमें शायद मैंने आपको नहीं बताया, उसमें भी क्षत्रिय प्रत्यय है, उसमें भी क्षत्रिय प्रत्यय देख लेते हैं। ये आया था संतोषयन, ये भी क्षत्रिय प्रत्यय है, हुए अर्थ में प्रयोग किया जाता है। <clears throat> करणीयम, ये भी आप कई बार पहले कर चुके हो, ये क्री धातु को अनियर प्रत्यय है, चाहिए अर्थ में प्रयोग करते हैं इसको।
अनुभूतवान, ये भी मैंने आपको बताया, वती आया था, लब्धवती वगैरह, तो उसमें स्त्रीलिंग में था क्तवतु प्रत्यय और ये अनुभूतवान क्तवतु प्रत्यय है, परंतु यहाँ पर ये पुल्लिंग है। वर्धमानान, ये भी प्रत्यय है, ये शानच प्रत्यय है, परंतु ये आत्मनेपदी धातुओं को लगता है। वृद्ध धातु आत्मनेपदी है, कैसे चलती है? वर्धते, वर्धेते, वर्धन्ते, तो ये शानच प्रत्यय है। बड़े हुए, ये भी हुए अर्थ में प्रयोग किया जाता है। क्षत्रिय भी जैसे हुए अर्थ में प्रयोग किया जाता है ना, परंतु हुए यहाँ प्रस्मैपदी क्षत्रिय प्रत्यय लगता है और शानच प्रत्यय आत्मनेपदी धातुओं को लगता है। होता हुए अर्थ में ही है दोनों प्रत्यय। इसके अतिरिक्त और भी प्रत्यय आए होंगे, देखते हैं। ये जाता, ये भी क्तव प्रत्यय है, ये क्तव प्रत्यय है, इसमें बहुवचन में है ये। जातः अगर होता तो ये पुल्लिंग एक वचन होता, अब ये पुल्लिंग बहुवचन है। इस तरह से प्रत्यय भी हो गए। अब हम करते हैं अव्यय कौन कौन से हैं, अव्यय देखते हैं। अव्यय वैसे आप अपने आप कर सकते हो, थोड़े से मैं बता देती हूँ। सह अव्यय है, च अव्यय है, स्म अव्यय है, फिर से स्म आ गया, सर्वत्र अव्यय है, कृत्य भी अव्यय है। इस तरह से कई सारे अव्यय हैं। इति अव्यय है, अपने आप कर लेंगे। और इसमें एक दो बातें और भी बताने की हैं। देखिए, जैसे यहाँ पर आया कृत्य, अब कृत्य आया है, इसके योग में होती है षष्ठी विभक्ति। जब भी कृत्य होगा ना तो उससे पहले आपको षष्ठी विभक्ति मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि कृत्य के योग में षष्ठी विभक्ति आती है। संपूर्ण विश्वस्य कृत्य बोला ना, पूरे विश्व के लिए, और कृत्य अर्थ में होती है षष्ठी विभक्ति। तो ये आ भी सकता है, परीक्षा उपयोगी प्रश्न है कि कृत्य योगे का विभक्ति, तो आप कहेंगे षष्ठी विभक्ति। इसी तरह से किसी को जब कोई चीज दी जाती है, जैसे दा धातु योगे कौन सी विभक्ति जिसको दी जाती है ना, तो उसमें कौन सी विभक्ति आ जाती है? चतुर्थी विभक्ति आ जाती है। अब ये यच्छन आया देते हुए, तो दा धातु योगे चतुर्थी विभक्ति। तो ये भी हम अगर पूछे दा धातु योगे का विभक्ति, तो आपने बताना है चतुर्थी विभक्ति।
तो ये थी हमारी विभक्तियाँ भी। और इसके अलावा बाकी विभक्तियाँ तो आप अपने आप बता सकते हो कि किसमें कौन सी विभक्ति लगी है। इसके अतिरिक्त विशेषण विशेष एक दो और बता देती हूँ। जैसे इसमें था प्रभाविता पंचषष्टि वर्षीया थिमक्का। अब संज्ञा कौन है? थिमक्का। तो ये तो क्या हो गया? विशेष्य हो गया। और प्रभाविता विशेषण पंचषष्टि वर्षीया भी विशेषण है। और ये विशेष्य हो गया थिमक्का। देखो, थिमक्का और प्रभाविता में एक ही विभक्ति वचन है। वर्षीया में भी पंचषष्टि वर्षीया क्या हो गया? संख्यावाची विशेषण हो गया। इसी तरह से रोपिता नाम वृक्षाणाम विशेषण विशेष्य, हर्षिता जना विशेषण विशेष्य। तो ये आप अपने आप कर सकते हो। यहीं पर पाठ की समाप्ति है। अच्छे से पाठ को समझ लेंगे और सभी पदों का परिचय भी जान लेंगे। जहाँ कठिनाई आए कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।